असलाहнаलेकूम दोस्तो सिक्सक्रांस में टोप सवल्ट क्वेश्टन फॉर प्यस्ट और यस Japanese सवreated तो दो सवालात हैं। इसयाला तरह पिश्टी और येस्ट के लिए ज़रूर लगेंगे। सवालात आप काबले तरह हम तोस्तर को आसे किस वीडियो को लाइक करें अगर आपने सेरेश लारना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करने लिए सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन को जरूर किल करें आपके न्यू वीडियो अप्लोड होने पर आप लोगो आप लोगों को साथ लिखना पड़ेगा यहांपर यह साथ और सब्ट्रेक्ट मिनस माइनस और इसके बाद यह पिलस थ्री तो दोस्तों यहांपर कुछने है आप लोगों समझना कि यहांपर जो है पिलस है ठीक है पिलस को पिलस के साथ मुल्किला करेंगे तो जबर buttons आए तो plus के कितने बचेंगे दोस्तो 4 ठीक है यह answer आ गया दोस्तो सीमी कैसीमी का दुर्श जवाब है उसके बाद दोस्तो सब्ट्रेक्ट पिलस 6 फिरॉम माइनस 10 तो अभी क्या करना पड़ेगा माइनस 10 से हम सब्ट्रेक्ट करेंगे पिलस 6 सबसे पहले आप लोगों को जो है माइनस 10 लिखना पड़ेगा उसके बाद माइनस देखर क्योंकि सब्ट्रेक्ट है दोस्तो सब्ट्रेक्ट जो है फ्रॉम के जगा पर हमें क्या देना पड़ेगा minus देना पड़ेगा उसके बाद ये plus ये 6 चाहे यहाँ पर कुछ नहीं है plus पिलस को multiply करेंगे minus के साथ तो जब आप क्या heißt minus ये हो गया 10 उसके बाद minus को multiply करेंगे plus के साथ तो जब आप क्याएगा minus ये हो गया 6 चाहे तो दोस्तो ये आपस में अब होगे जमा होगे, क्योंकि 10 रुपया इसे आप पर गंजापोल लेने कर्ज, minus 10 रुपया भी आपके उपर कर्ज है, ए और minus 6 रुपया भी आपके उपर कर्ज है, तो ये हुआ minus मतलब याए कर्ज, 10,6 कितने होए, 16, means आपके उपर कितना कर्ज हुआ, 16, minus 16, ठीक है C में क्या है C में इसका दुर्ष जवाब है उसके बाद दोस्तो find the product plus 15 bracket minus 23 तो दोस्तो product जो है मालूम करेंगे product का मतलब क्या है multiplication सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा साइन्स जो है ये plus है और ये minus है सबसे पहले ये हम multiply करेंगे जब हम plus को इस बीच में कुछ भी नहीं है आप लोगो समझने के जरब है जब हम plus को multiply करेंगे minus के साथ तो जवाब क्याएगा दोस्तो जब हम plus को multiply करेंगे minus के साथ तो जवाब आएगा minus उसके बाद इस 15 को multiply करेंगे 23 के साथ तो जवाब क्या है दोस्तों, तो दोस्तों जवाब आएगा 345, इसका जवाब आएगा, A में क्या है दोस्तों, A में इसका दुर्ज जवाब है, उसके बाद दोस्तों, find the question of minus 36, minus 36 divided minus 4, तो दोस्तों, question का मतलब क्या है, divide, हमें divide करना पड़ेगा, minus 36 को divide करेंगे, minus 4 के साथ, Divide करने का तरीका, जब minus और plus हो, या minus minus हो, तो divide करने का तरीका ये है, बिलकुल आसान है दोस्तों, और most important सवाला आता है, ये minus 3, 6, और ये upon देकर आप लोगो एक देना पड़ेगा, ठीक है, उसके बाद क्या है दोस्तों, ये divide है, minus 4, इसके नीचे कुछ भी नहीं, आप लोगों को क्या देना पड़ेगा, 1 देना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों, अभी क्या करेंगे दोस्तों, ये value same ही रहेगा, और ये divide है, वो हम multiply में change करेंगे, divide जब हम multiply में change करेंगे, तो ये जो है, एक उपर जाएगा, और 4 क्या नीचे जाएगा, अभी क्या दोस्तों, अभी table लगाएंगे, table लगाएंगे, इस तरीके से, इस तरीके से table लगाएंगे, ठीक है? यहाँ पर जो है, चार का table एक बार लगा है, 36 को 4 का table कितना बार लगेगा दोस्तो 9 बार लगेगा कितना बार लगेगा दोस्तो 9 बार अभी यहाँ पर दोस्तो table नहीं लग रहा है तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा उपर वाले digit आपस में multiply है नीचे वाले digit आपस में multiply है सबसे पहले आप लोगको साइन्स मल्ट्िप्लेय करने बढ़ेंगे यह एक लिखना नहीं है यह एक सिर्फ आप लोगको समझना है तो इसका जवाब क्यागा दोस्तो、 पिलस नाइन विसका जवाब आ गया बीम ही कह रहीं, बीम ही इसका दुर्श जवाब है उसके बाद दोस्तो simplify 2.9 multiply 1.8 minus 1.3 multiply 3.75 और यह बार का symbol है ठीक है दोस्तो तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को जो है यह इसके उपर बार है वो solve करेंगे दोस्तो 1.8 से हम जब minus करेंगे 1.3 तो जवाब क्या है दोस्तो 1.8 से हम अन्फी करेंगे 1.3 अभी 1.8 जो है हमने रख लिया उसके बाद यह digit किस तरीके से रखेंगे सबसे पहले point point के नीचे ठीक है दोस्तो उसके बाद left hand side क्या है वन है तो वन left hand side रखेंगे right hand side क्या है दोस्तो 3 है तो 3 जाब बर रखेंगे ठीक है अभी क्या करेंगे subtract करेंगे आठ से जब हम 3 subtract करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो यह हो गया 5 यह point नीचे 1 से 1 हम मनफी करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो सिफर आएगा ठीक है यह solve हो गया दोस्तो 0.5 इसका जवाब आएगा सबसे पहले आप लोगो को 2.9 रखकर उसके बाद यह multiply देकर यह 0.5 देना है जो आप लोगो ने आएजसे solve करेंगे दोस्तो यह हो गया 29 उसके बाद यह हो गया 0.5 दोस्तो point के बाद कितने digit है एक पॉइंट के बाद कितने digit है एक तो 2 digit होए यह आप लोगों को याद करना पड़ेगा ठीक है दोस्तो अभी क्या करेंगे दोस्तो multiply करेंगे पांच को फॉर्टी फाइव आएगा फाइव यहाँ पर फॉर केरी ओन पांच को दो के साथ मुल्टी प्लाइ करेंगे तो जवाब क्याएगा दोसो दस दस तो चार कितने है चोदा उसके बाद दोसो इस सिफर को फॉर्टी नैंड से मुल्टी प्लाइ करेंगे सबसे पहले आपनों को जरब देना पड़ेगा सिफर को नो के साथ आप मुल्टी प्लाइ करोगे तो जवाब क्याएगा सिफर ही आएगा सिफर को किसी भी अमाउंट के साथ हम 4 और ये 1 दोस्तो कितने जो है points हैं 2 points है तो points देने का तरीका जो है left hand side जाएंगे एक दो यहाँ पर point देगे क्योंकि 2 digit है दो digit के बाद आप लोगो point देना है left hand side ये हो गया दोस्तो ये multiply किया जवाब क्या आगया तो दोस्तो 2.9 को जब हम multiply करेंगे 0.5 के साथ तो जवाब हमें मिलेगा 1.45 तो 1.45 रखकर आप लोगो ये digit रखना पड़ेगा 3.75 ठीक है दोस्तो अभी क्या करेंगे दोस्तो 1.45 को multiply करेंगे 3.75 के साथ जब 1.45 को multiply करेंगे 3.75 के साथ तो आप क्या मिलेगा दोस्तो सबसे पहले solve करेंगे ये हो गया 1.45 उसके बाद ये 3.75 ठीक है पॉइंट नहीं रखके आप पॉइंट के बाद कितने digit हैं दोस्तो 1.2 ये हो गया 2. ये 3. और 4 कितने points हो गया दोस्तो 4. ये आप लोगो याद करना पड़ेगा ठीक है दोस्तो अभी multiply करेंगे 5 को 5 के साथ multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो 35 आएगा 2 carry on करेंगे उसके बाद 5 को जो 4 से multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो 20 20 हों दो कितने हैं दोस्तो 22 22 यहाँ पर 2 carry on करेंगे जब 5 को 1 के साथ multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा 5 5 को 2 कितने हैं 207 ठीक है दोस्तो उसके बाद आप लोगो क्या करना पड़ेगा 7 को multiply करेंगे 145 के साथ तो ये हो गया multiply देकर आप लोगो multiply करना पड़ेगा 7 को 5 के साथ multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो 25 आएगा ये 5 3 क्या करना पड़ेगा 3 carry on करना पड़ेगा ठीक है दोस्तो ये हो गया 3 अभी 7 को 4 से जो है multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो 28 28 हो तीन कितने हैं दोस्तो 31 एक यहाँ पर 3 carry on करें साथ को एक साथ multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो साथ आएगा साथ हो तीन कितने हैं दोस्तो 10 ये हो गया 10 उसके बाद ये साथ जो है multiply हो गया 145 के साथ उसके बाद हमें 3 को multiply करना पड़ेगा 145 के साथ यहाँ पर multiply देकर यहाँ पर multiply आपको देना पड़ेगा ठीसे चीक है दोस्तो अभी क्या करना पड़ेगा 3 को 5 से multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा 15 आएगा ये हो गया 5 उसके बाद 1 carry on करेंगे ठीक है दोस्तो 1 carry on करेंगे 3 को 4 के साथ multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो 12 12 एक कितने हो दोस्तो 13 3 यहाँ पर 1 उपर 1 carry on करेंगे 3 को 1 के साथ multiply करेंगे तो जवाब क्याएगा 3 3 एक कितने हो दोस्तो 4 चीक है दोस्तो अभी क्या करेंगे जमा करेंगे यह हो गया 5 5 2 5 कितने हैं दोसो 7 7 हो एक कितने हैं दोसो 8 8 5 कितने हैं दोसो 13 तीन यहां पर एक केरियान करेंगे एक हो सिफिर कितने हैं एक हो तीन कितने हैं दोसो उसके बाद एक कुछ चार कितने हैं दोसो पांच तो दोस्तो ये चार डिजिट्स हैं पॉइंट्स हैं वो जो है लेफ्ट हैंड साइट के तरफ जाना पड़ेगा एक दो तीन चार यहां पर आपको देना पड़ेगा ठीक है दोस्तो इसका जवाब क्या है दोस्तो 5.4 3 75 इसका जवाब है क्या बी में इसका क्या है बी में इसका दुर्श जवाब है दोस्तो उसके बाद दोस्तो 6.4 minus 3.3 minus 1.2 multiply 2.5 ये बार का सिंबल है ठीक है दोस्तो same question है और most important है इंशाला तला जो है PST और JST के लिए ज़रू लगेंगे तो सबसे पहले ये बिरिकेट में जो है बार का सिंबल है वो solve करेंगे दोस्तो 3.3 से हम minus करेंगे 1.2 तो 6.4 अभी क्या करना पड़ेगा जो है minus करेंगे 3.3 से 1.2 सबसे पहले आप लोगो 3.3 रखना पड़ेगा उसके बाद ये रखेंगे रखने का तरीका point point के नीचे और ये हो गया 2 और ये हो गया 1 अभी क्या करेंगे मनफी करेंगे ठीक है 3 से जब हम 2 मनफी करेंगे तो जवाब क्याएगा 1 ये हो गया point 3 से हम 1 मनफी करेंगे तो जवाब क्याएगा 2 तो दोस्तो इसका जवाब क्याएगा 2.1 और इसके बाद क्या है multiply 2.5 उसके बाद दोस्तो ये जो बिरिकेट सॉल्ट करना है 6.4 ये माइनस तो दोस्तो 2.1 को multiply करेंगे 2.5 के साथ ये हो गया 2.1 और ये हो गया 2.5 ठीक है दोस्तो point के बाद कितने digit एक point के बाद कितने digit एक तो दोस्तो 1 को एक कितने है दोस्तो 2 ये आप लोगों को note करना पड़ेगा सबसे पहले multiply करेंगे 5 को एक के साथ multiply करेंगे तो 5 5 को 2 के साथ multiply करेंगे तो जवाब 10 उसके बाद ये हो गया multiply 2 को एक के साथ multiply करेंगे तो जवाब कियाएगा 2 2 को 2 के साथ multiply करेंगे तो जवाब कियाएगा 4 ठीक है अभी क्या करना पड़ेगा दोस्तों जमा करेंगे यह वो गया 5 सिफर हों दो कितने हैं दोस्तों 2 1 और 4 कितने दोस्तों 5 ठीक है कितने digit हैं दोस्तों कितने point है 2 तो left hand side आना है 1 2 तो यहां पर point देना है ठीक है अभी 2.1 को जब हमने multiply किया किसके साथ 2.5 के साथ जवाब क्या है गया 5 point 25 अभी क्या करेंगे दोस्तों 6.4 से मनफी करेंगे 5.25 तो दोस्तों सबसे पहले यह जो है आप लोगो को रखना पड़ेगा यह हो गया 6.4 point point के नीचे ठीक है दोस्तों अभी left hand side क्या है 5 है right hand side क्या है दोस्तों 2 है और 5 है अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं आप लोगो को क्या देना पड़ेगा सिफर देना पड़ेगा अभी क्या करेंगे minus करेंगे ठीक है अभी जो है सिफर से 5-5- 5-5 नहीं हो सकता है हमी क्या करना पड़ेगा 4 से 1 रूपया बारो लेना पड़ेगा यह हो गए 10 10 से जब हम 5- करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो 5 आएगा तो यहाँ पर कितना बचा एक रूपया बारो लिया गया तो यहाँ पर 3 थ्री से हम दो मनफी करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो वन ये हो गया पॉइंट से जब हम फाइव मनफी करेंगे तो जवाब क्याएगा दोस्तो वन आएगा तो दोस्तो वन पॉइंट वन फाइव इसका जवाब आ गया बीम ही क्या है बीम ही इसका दुरूस जवाब ह तो दोस्तों ये सवाल फाइनल सवाल था इंशाला ताला जो है बहुत जल्द एक और वीडियो अप्लोड किया जगा शुक्रिया दोस्तों अलाफेस